अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की हमारी नई डिश है chicken handi. Chicken handi पूरे भारत में बहुत मशहूर है। स्पेशली ये ढाबे पे और रोड साइड एरिया पे और स्ट्रीट फूड के लिए बहुत ज़्यादा मशहूर है। दिल्ली में, महाराष्ट्र में इसे ख़ास तौर पे खाया जाता है। इसे नान या पूरी या चावल के साथ भी खा सकते हैं। चलिए आइए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। नाज़रीन देखते हैं chicken handi के लिए हमें कौन कौन सी चीज़ें दरकार हैं। ये है chicken, मैंने विद बोन लिया है, ये तकरीबन पौना आधा किलो से पौना किलो तक होगा। और ये है प्याज, मैंने इसे बॉईल करके और इसे अच्छा सा पेस्ट बना लिया है, ये तकरीबन दो से तीन है। ये टमाटर की प्यूरी है जो तकरीबन आधा कप है। उसके अलावा लगेगा फ्रेश क्रीम दो से तीन चम्मच, दही है एक कप, आ, हरी मिर्ची का थोड़ा सा पेस्ट लिया है और इसमें थोड़ा सा काली मिर्च है, यानी दोनों का मिला के थोड़ा सा पेस्ट है, ये आधा चम्मच लगेगा। साबुत काली मिर्च लगेगी। और अदरक लहसुन का पेस्ट है दो से तीन चम्मच, और जीरा है एक चम्मच। इसके अलावा कड़ी पत्ता है दो से तीन लौंग है और एक इलायची है। गार्निशिंग के लिए हमें कोतमीर और बारीक लंबे और बारीक कटी हुई हरी मिर्चें लगने वाली हैं। और बारीक मसालों में हमें लगेगा नमक तकरीबन डेढ़ चम्मच, धनिया पाउडर एक चम्मच, लाल मिर्च पाउडर डेढ़ चम्मच। अगर आप लोग तीखा कम खाते होंगे तो आप लोग कम भी लेंगे तो चलेगा। ये है देगी मिर्च जो कश्मीरी लाल मिर्च होती है उसका पाउडर है, ये तकरीबन एक चम्मच है। गरम मसाला है आधा चम्मच, ज़ीरा पाउडर है एक चम्मच, हल्दी पाउडर है आधा चम्मच और नमक है डेढ़ चम्मच। आइए देखते हैं इसको कैसे बनाना है। इसके अलावा तेल और मक्खन और घी आप ऑप्शनल है, आप चाहें तो वो यूज़ कर सकते हैं। चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं। नाज़रीन स्टार्ट करते हैं। हम क्या करेंगे, एक बर्तन में लेंगे पहले जो chicken है हमारा वो इसमें हम डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, इसमें डालेंगे दही और जितने हमारे गरम मसाले हैं ये सारे इसमें जाएंगे अभी। और इसे हम कर लेंगे अच्छे से मैरिनेट। मैं काम करती हूँ, इसे आधे घंटे के लिए मैरिनेट करती हूँ, फिर आपको बताती हूँ कि कैसा दिखेगा। देखिए नाज़रीन, आधा घंटा हो गया है और हमारा जो chicken था वो अच्छा मैरिनेट हो गया है। चलिए बनाते हैं। चलिए नाज़रीन स्टार्ट करते हैं। ये देखिए मेरा बर्तन हो गया गरम। मैंने क्या किया है, इसमें तकरीबन दो से तीन बड़े चम्मच के हिसाब से तेल डाला है और इसमें थोड़ा सा मक्खन डाला है इसे गर्म करने के लिए। आप लोग चाहें तो घी भी डाल सकते हैं। अब मैं इसमें डालूंगी बे लीफ यानी कि कड़ी पत्ता, दो से तीन लौंग इलायची यानी कि क्लव और साबुत जीरा। इसे थोड़ा सा तड़कने देते हैं और डालेंगे काली मिर्च।
देखिए जैसे ही थोड़ा सा पक जाएगा हम लोग इसमें अपनी बाकी सामान डाल देंगे। ठीक है, मैं डालती हूँ इसमें अपना chicken और इसे तेज़ आंच पे पकने के लिए रख देती हूँ। इसमें भी पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, इसे सिर्फ इतना भुनना है कि इसका जो दही है वो थोड़ा सा खुश्क हो जाए और ये थोड़ा सा गर्म हो जाए। अब इसे कर देते हैं ढक्कन बंद और गैस है फुल पे। मैं इसे पकने देती हूँ, फिर मैं बताती हूँ कि थोड़ी देर के बाद ये कैसा दिखता है। चलिए नाज़रीन, दस मिनट हो गए हैं। अब मैं खोल के दिखाती हूँ आपको कि कैसा पका है। जी देखिए, ये बिल्कुल अपने साइड का पूरा पानी छोड़ दिया है और तेल देखिए पूरा अलग हो गया है। हम्म काफ़ी अच्छा पक गया है। अब इस लेवल पे हम क्या करेंगे, आप लोग देखिए मैं अपनी गैस हमेशा फास्ट ही रखी हूँ। अभी इसमें ये पूरा तेज़ आंच पे ही बनेगा क्योंकि मैरिनेट किया हुआ था तो chicken ऑब्वियसली आधा गल चुका है। अब इस लेवल पे हम लोग इसमें डालेंगे ये जो प्याज की प्याज बॉईल करके जो उसका एक थिक पेस्ट बनाए थे वो डालेंगे, और ये जो हमारी टमाटर की ग्रेवी थी, और ये जो काली मिर्च था, काली मिर्च और हरी मिर्च को सूखा पीस लिया था, ये सिर्फ क्रश किया हुआ है। आप लोग चाहें तो रेडीमेड वाला भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसे एक बार हम लोग चला लेते हैं और फिर से इसे ढक के दस मिनट के लिए पकाएंगे। फिर दस मिनट के बाद बताती हूँ मैं आपको। चलिए दस मिनट हो गया है, अब देख लेते हैं किस तरह बना है। ठीक है, देखिए काफ़ी अच्छा पक गया है। अभी इसे पकने को और टाइम है, लेकिन मैं इसमें क्या करूँगी, अभी इसमें मैं अपना डालूँगी क्रीम। ये मैंने डाल दिया अपना क्रीम, मैं इसे कर दूँगी मिक्स। और इसमें डाल दूँगी मैं कोतमीर और ये हरी मिर्चें लंबी कटी हुई। देखिए बस इसे मैं अब दम पे कर दूँगी पाँच से दस मिनट के लिए, और उसके बाद मैं आपको डायरेक्ट डिश आउट करके बताऊंगी कि ये कैसा दिखता है।
देखिए नाज़रीन, ये बनके तैयार हो गए हैं हमारी डिश chicken handi. देखिए ये आप हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक के बटन पर क्लिक करिएगा और हमें सब्सक्राइब के लिए टाइप कीजिएगा W W W dot cook with shabi dot weebly dot com. चलिए अगली इजाज़त दीजिए, अगली दफ़ा फिर हाजिर होंगे एक नई रेसिपी के साथ।